एक समय की बात है, एक छोटे प्यारे गाउं में एक द्यालू बुरिया उन्हें सभी लोगों द्वारा उनकी प्यारी सुभा और कोमल आत्मा के लिए जाना जाता था। हालांकि वर्षों के साथ उनके चारों और का दुनिया बदल गया, जिससे इवलिन को थोड़ा भूल जाने का एहसास हुआ। बुरिया हमेशा से बागवानी के प्रती उत्साही थी। उनके छोटे कोठे में जीवन्त फूलों और हर्याली से सजा हुआ था। हर सुबर वर अपने बगीचे की देखाल करने के लिए निकल जाती थी प्रती एक पौधे की कोमल देखाल के साथ। उनका पसंदीदा फूल गुलाब था संदर्य, प्रेम और सहनशीलता का प्रतीफ। एक दिन जब बगीचे के दूसरे कोनी में एक कोमल सुखे हुए गुलाब का बुष मिला। वह बुष दुखी, उपेक्षित और जीवनीन लग रहा था। आन्य फूल उंचे और प्रफुलित थे जो भूले हुए गुलाब को छाया में चिपा रहे थे। बुषिया को उस गुलाब के साथ अग्यात रूप से एक जुडाव का एहसास हुआ। ये उसे अपनी याड दिलाटा था। द्रेता भरे दिल से बुषिया ने निश्चे किया कि वह भूले हुए गुलाब को पुनल जीवित करेगी। उन्होंने उसे पानी से संबारा, बुषिया की केणों में रखा और प्रोच रहन के शब्द बोले, जिसे उन्होंने अन्यों के लिए भी किया था। दिन हफ्तों में और हफ्तों महीनों में बदल गए। बुषिया की अटल देखाल और ध्यान धीरे-धीरे चम्तकार करने लगे। एक सुब जब बुषिया लाल, गुलाबी और नारंगी के प्रफुलित रंगों से खिल उठे, जो एक सुंदर्ता को प्रकट कर रहे थे, जिसे नजरंदास करना असंभव था। चम्तकार एक परिवर्तन की खबर गाउं में फैल गई, जिससे उसके निवासियों के दिलों तक पहुँच गई। लो उन्हें दयालता और सहानुभूते की महत्वता की याद दिला रही थी। बुरिया का बगीचा एक आराम और नविनी करन का स्थान बन गया। लोग पास दूर से आते थे, अपनी खुद की संघर्षों की कहानिया साजा करते और बुरिया की ज्यानवान शब्दों और गर् बुरिया का बगीचा फलता फूलता रहा, सभी जीवन के विभिन शेत्रों से आगंतुकों को आकरशित करता रहा। वल गाउं में एक प्रेया आदर्ष बन गई ना केवल अपने सुंदर गुलाबों के लिए बलकि इसलिए भी किवार लोगों के दिलों में आशा की ज्यो करनी की महत्वता की याद दिलाते रहता है।